नमस्कार, मैं आपके साथ धीरेन्द्र शुक्ला। वक्त हो चुका है यूपी की बड़ी खबरों का। यूपी से इस वक्त की सबसे बड़ी खबर सामने आ रही है। umeshpal hatyakaand के दूसरे गनर की भी पीजीआई में इलाज के दौरान मौत हो गई है। मौत के बाद सूचना पर परिजनों में कोहराम मचा हुआ है, चीख पुकार मची हुई है। मृतक सिपाही राघवेंद्र सिंह raibariely जनपद का रहने वाला है। मृतक की खबर raibariely पहुंचते ही, कुरिहर गांव पहुंचते ही मौजूद परिजनों में कोहराम मचा हुआ है। मृतक पुलिसकर्मी राघवेंद्र सिंह की मां ने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से परिजनों को आर्थिक मदद के रूप में 1 करोड़ रुपए के साथ मृतक राघवेंद्र सिंह के छोटे भाई बहन की सरकारी नौकरी के अलावा अपराधियों पर ऐसी कार्रवाई करने की मांग की है जिसे सुनकर आपकी रूह कांप जाएगी। मां अर्पणा सिंह ने कहा कि जिन अपराधियों ने घटना को अंजाम दिया है उनके सामने पहले उनके बच्चों को काट डाला जाए और उसके बाद अपराधियों को सजा दी जाए, जिससे उन्हें पता चले कि एक मां को उसके बेटे की हत्या किए जाने पर कितना दुख होता है। आप खुद सुनिए मृतक राघवेंद्र की मां का बयान, जिनकी आंखों में आंसू हैं, बेटे के खोने का गम है। उसके बाद किस तरीके से मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से अपराधियों पर कार्रवाई की मांग करती दिखाई दे रही है। आइए आपको सीधे ले चलते हैं raibariely, जहां पर मृतक राघवेंद्र की मां आंखों में आंसू लेकर सरकार से मांग करती दिख रही है।
हाँ अम्मा, क्या कहेंगे?
मुख्यमंत्री योगी जी से हम ये मांग कर रहे हैं कि जिसने बेकसूर हमारे बच्चों को मारा है, जिसने मरवाया है, वो सबको सामने लाकर उसके छोटे छोटे बच्चे पहले काटे जाएं, इसके बाद में उसकी मौत काट काट कर की जाए। यही हमारा निवेदन मुख्यमंत्री और योगी जी से है। हाँ, कि हमारे दुख को समझे तो कि बेटा जाने से क्या होता है, उसको भी दर्दनाक मौत मिलनी चाहिए, उसे ऑन स्पॉट न मारा जाए, उसे काट काट कर उनके बच्चों को काटा जाए, तब हमको तसल्ली मिलेगी।
हम्म।
आज
अम्मा, मुआवजे की बात है, क्या क्या आपकी मांग क्या है सरकार से?
सरकार से हमारी यही मांग है कि हमारे दोनों बच्चों को नौकरी दी जाए और हमारे गांव में शहीद का पथ हमारे बच्चे को मिले और हमारे आर्थिक सहायता मदद 1 करोड़ रुपए की दी जाए। और हम सब लोग जो दुखी हैं, हमारे दुख में वो लोग शामिल हो आके कि क्या दुख है इनको, इनके माँ को, यहाँ पर वो लोग आए। और हम जब तक हमारा एक कार्य पूरा नहीं हो जाता है, मुख्यमंत्री योगी नहीं आएंगे, तब तक हम अपने पार्थिव शरीर को बचे के रखे रहेंगे। वो आकर देखें तो कि क्या माँ का दुख होता है, कि कितनी परेशानी है माँ को, उसका जवान बेटा आज खो गया।
इसी तरह की बड़ी खबरों को देखने के लिए जुड़े रहिए ntv nishpaksh के साथ।